Welcome again in my channel Concept Guru AK. आज प्यारे विद्यार्थियों, मैं आपसे बात हिंदी में कर रहा हूँ क्योंकि ये वीडियो English grammar के बारे में है, Tenses के बारे में है। तो आज हम इंग्लिश की कुछ कॉन्सेप्ट के बारे में शुरुआत कर रहे हैं और सबसे पहला जो बात कर रहे हैं वो आज बात करेंगे हम Tenses की। students को काफ़ी दिक्कत होती है Tenses सीखने में, तो हम Tenses सीखेंगे।
सो Tenses की बात करें तो सबसे पहले Tenses है। टेंस क्या होता है? टेंस होता है time. The thing which tells about the timing of the sentence, जो समय के बारे में बताए उसको टेंस बोलते हैं। तो समय हमेशा तीन तरह का होता है, present tense, past tense and future tense. Present जो वर्तमान समय है, पास्ट जो बीत चुका समय है और फ्यूचर जो आने वाला समय है। और Tenses में इन तीनों Tenses की चार-चार टाइप्स किस्में होती हैं, तो हम एक एक करके बात करेंगे। तो आज सबसे पहले हम बात करेंगे प्रेजेंट टेंस की। प्रेजेंट टेंस में सबसे पहला जो टेंस है उसका नाम है प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस। इसको प्रेजेंट सिंपल भी बोलते हैं। जो प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस है इसको प्रेजेंट सिंपल भी बोलते हैं। तो बच्चों जो प्रेजेंट टेंस है उसमें दो तरह के सेंटेंस बनते हैं। एक वो बनते हैं जो जिनका सब्जेक्ट सिंगुलर होता है और first form of the verb उसमें लगती है और उसके साथ होता है एस या ई एस। और दूसरी तरह का जो सेंटेंस बनता है वो प्लूरल उसका सब्जेक्ट होता है ज़्यादातर और first form of the verb ही लगती है। तो एक चीज़ आपको मैं बता दूं कि सब्जेक्ट और वर्ब का एग्रीमेंट करवाना होता है। इसका अर्थ ये है कि अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर होना चाहिए, और if subject is singular verb should be singular, if subject is plural verb should also be plural. अगर सब्जेक्ट जो होता है, जो वाक्य की शुरुआत करता है वर्ड, उसको सब्जेक्ट बोलते हैं। अगर वो सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर लगेगा। तो इसको थोड़ा और समझते हैं। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में मैं बता रहा था आपको कि सिंगुलर क्या होता है। तो जैसे बॉय से बॉयज, बस से बसेस, पेन से पेन्स, इन सबके साथ एस लगा हुआ है, ई एस लगा है, एस लगा है। तो ये नंबर है, चेंज the number. जो नंबर है उसमें अगर एस या ई एस लगे तो कोई चीज़ सिंगुलर से प्लूरल हो जाती है। लेकिन वर्ब में इसके उल्ट है। अगर किसी वर्ब के साथ एस या ई एस लग जाए तो वो सिंगुलर हो जाता है। सब के सब, ये सबसे ध्यान देने वाली चीज है, सारी वर्ब की first form of the verb is always plural. First form of the verb is always plural. जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है वो प्लूरल होती है। अगर उसको सिंगुलर बनाना हो तो उसके साथ ई एस या एस लगता है। जैसे गो के साथ गोज, हेल्प के साथ हेल्प्स, प्ले के साथ प्लेज, विन के साथ wins, so so and so. So मैं आपको जैसे एग्रीमेंट बता रहा था, अगर सब्जेक्ट जैसे वी, वी है, वी, वी सब्जेक्ट है, we plural है, इसके साथ जो वर्ब आएगा वो भी प्लूरल आएगा। तो ये प्लूरल है या ये प्लूरल है? ये प्लूरल है। We go to school daily, we subject है, ये प्लूरल है और इसके साथ गो वर्ब लगा है, ये भी प्लूरल है, ये वर्ब है, तो उसके साथ कोई भी सेंटेंस आप बना सकते हो। तो सिंपल सी बात ये है कि अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल होना चाहिए। अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है, जैसे Ram plays cricket, Ram plays cricket, यहां सब्जेक्ट सिंगुलर है, सब्जेक्ट सिंगुलर है और वर्ब भी इसके सामने क्या आएगा? सिंगुलर। सिंगुलर कैसे बनते हैं? एस या ई एस अगर वर्ब के साथ लगेगा तो वर्ब प्लूरल से सिंगुलर हो जाएगा। तो यहां मैं इसके ऊपर ये देखिए, यहां मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा था कि नंबर में, चेंज the number में तो एस या ई एस लगने से सिंगुलर से प्लूरल हो जाता है, लेकिन चेंज the verb में प्लूरल से सिंगुलर हो जाता है एस या ई एस। ये, ये जो एस ई एस वाले वर्ब हैं ये सभी सिंगुलर हैं। तो इतनी सी बात है, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं ये सेंटेंस बनाने में। तो साधारण सी बात है, आपको इस सेंटेंस में दो चीज़ें सीखने को मिली। सबसे पहले प्रेजेंट डेफिनेट में वर्ब अगर सिंगुलर है, सब्जेक्ट सिंगुलर है, सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर होगा। सब्जेक्ट अगर प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल होगा। तो इससे आप आसानी से सेंटेंस बनाना सीख पाएंगे। आगे हम और भी सेंटेंस सीखेंगे, इनका नेगेटिव और क्वेश्चन फॉर्म भी आप हम सीखेंगे। तो आज के लिए बस इतना।
आज के लिए बस इतना ही। आज पहले टेंस था, हमने आ, सीखा है। तो मैं ये चाहता हूँ कि आप इसको लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए और आगे भी इसको शेयर करिए ताकि आपके और साथी भी Tenses सीख सके। हम चार पांच वीडियोस में सारे Tenses आपको छोटी छोटी वीडियोस होंगी सिखा देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.